हेलो डियर एस्पिरेंट, तो कैसे आप सभी? उम्मीद कर रहा हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और शानदार तरीके से अपना ध्यान रख रहे होंगे। सो आज के इस सेशन में हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक बात करने वाले हैं, sales के बारे में बात करने वाले हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि हम लोग DSBM drug store and business management subject पढ़ रहे हैं, उसमें एक टॉपिक है sales करके, ठीक है। Sales में promotion, market research, salesmanship, qualities of a salesman, advertising and window display, ये कुछ मेजर टॉपिक्स हैं जो इसके अंदर पढ़ेंगे। अब देखिए, दो चीज़ें होती हैं, या तो आप किताबी ज्ञान पढ़ के कर लो, ठीक है, या फिर प्रैक्टिकल। तो आज जो मैं सेशन लेने वाला हूं, जो मैंने एमआर के तौर पर काम किया था, जो कभी मैंने मेडिकल एडवाइजर के काम, काम पर किया था ना, के तौर पर मैंने काम किया था, उसका मैं फुल यूज करने वाला हूं, ठीक है। तो जो आज का सेशन है वो बिल्कुल प्रैक्टिकलिटी पे बेस्ड आपको होने वाला है और थियोरेटिकल भी, तो टेंशन मतलब बिल्कुल मजे मजे में पढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए, पहली बात तो क्लियर कर लीजिए कि sales एंड marketing दोनों डिफरेंस होती है। Sales एंड marketing ये बड़ी कंफ्यूजन वाली चीज रहती है। बहुत आसान भाषा में, लेमन भाषा में पढ़ाऊंगा, टेंशन नहीं लेना आपको। Sales और marketing दोनों डिफरेंट थिंग होती है, कैसे वो जरा बात करते हैं। तो sales में हम लोग बहुत कॉमन नाम हम लोग देखते हैं मार्केट रिप्रेजेंटेटिव या एमआर के तौर पर, ठीक है। तो एमआर किसका जनरली हिस्सा होता है? Sales का हिस्सा होता है। marketing में स्ट्रैटेजी बनाई जाती है, स्ट्रैटेजी वाली टीम। अब वो स्ट्रेटेजी आपका बॉस मैनेजर भी बना सकता है, ठीक है। वो स्ट्रेटेजी आपके ऊपर हेडक्वार्टर में जो भी लोग बैठे हुए हैं वो लोग बना सकते हैं अलग अलग। तो marketing is more related to strategy preparation and sales is directly related to selling of any product. तो हम लोग किसकी बात कर रहे हैं? फार्मास्यूटिकल, क्योंकि हम लोग फार्मा फील्ड के हैं तो फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है। चलिए, तो अभी आज मैं करेक्टर में घुसने वाला हूं बिल्कुल। कैसे? अब देखिए, सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि ये नौकरी कैसे sales की लगती है, कैसे सेल्समैन काम करता है, उसको जरा समझते हैं और उसको जैसे समझोगे आपकी बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। चलिए, तो आज मैं सेल्समैन बन जाता हूं, आज मैं मार्केट रिप्रेजेंटेटिव बन जाता हूं इस टॉपिक को समझने के लिए, ताकि करेक्टर में घुस जाए हम सब, ठीक है। चलिए, अब sales की जॉब आई, ठीक है, sales की जॉब आई, इसके लिए कुछ पोस्ट होगी, किसी पोस्ट नाम से, तो कोई मार्केट रिप्रेजेंटेटिव डाल देता है, कोई मार्केट एग्जीक्यूटिव डाल देता है, कोई एग्जीक्यूटिव की अकाउंट डाल देता है, ठीक है, कोई प्रोडक्ट स्पेशलिस्ट बोल देता है। इन सब का मतलब एमआर ही होता है। सम्मान देने के लिए अलग-अलग नाम से हम लोग थोड़ा सा पोस्ट डाल देते हैं। सर ये, ये पोस्ट नाम से निकलती है। <coughs> और इस पोस्ट की रिक्वायरमेंट कहाँ कहाँ होती है? अलग-अलग कंपनीज में होती है सर।
सिप्ला हो गई, एबर्ट हो गई, रनबैक्सी हो गई, बहुत सारी कंपनीज हो गई, सब अलग अलग होती हैं, ठीक है, हर कंपनीज। तो कंपनीज के अलग अलग कोई भी, अब ध्यान से सुनिए, फार्मास्यूटिकल कंपनी के कई हिस्से हो सकते हैं। एक प्रोडक्शन वाला हिस्सा हो सकता है, एक ड्रग रेगुलेटरी अफेयर्स वाला हो सकता है, एक क्यूए क्यूसी वाला हो सकता है, एक बायो एनालिटिकल वाला हो सकता है, बहुत सारे डिपार्टमेंट हो सकते हैं, ठीक है। उन्हीं में से एक हिस्सा है SALES AND MARKETING वाला, ठीक है, एक डिवीजन है SALES AND MARKETING, क्योंकि अल्टीमेटली ये दवा बना के रिसर्च करके क्या करोगे, पैसा कमाना, पैसा छापना है। तो कैसे प्रमोशन होगा, SALES AND MARKETING टीम करेगी। तो SALES AND MARKETING एक अलग ही डिपार्टमेंट है फार्मास्यूटिकल सेक्टर में। ये बात चलो समझ में आ गई, ठीक है सर। तो कंपनीज कैसे, जैसे मान लो नोवो नॉर्डिस्क कंपनी है, नोवो नॉर्डिस्क और एनी फार्मास्यूटिकल कंपनी, मैंने नोवो नॉर्डिस्क का एग्जांपल लिखा है, यही एग्जाम में मत लिख के आना ना, कोई भी एग्जांपल आप ले लो, एनी फार्मास्यूटिकल कंपनी। इन्हें क्या करना है, कोई प्रोडक्ट लॉन्च किया, अब ये प्रोडक्ट बंद हो गया, रिसर्च हो गई, इस पर टेस्टिंग भी हो गई, पास भी हो गया, लेकिन ये प्रोडक्ट आएगा मार्केट में, लेकिन मार्केट में ऐसे तो आते सबको पता नहीं लग जाएगा, तो इसका हमें प्रमोशन करना पड़ेगा। प्रमोशन कैसे करोगे, SALES AND MARKETING टीम करेगी, MARKETING स्ट्रेटजी बनाएगी, SALES टीम बेचेगी, कुछ इस तरीके से चीजें होती हैं, ठीक है, SALES AND MARKETING. लेकिन इनको चाहिए तो ये क्या करेंगे, वैकेंसीज निकालेंगे कि हमारे क्या है, हमारे की वैकेंसी है दिल्ली हेडक्वार्टर में, हमारे यहाँ वैकेंसीज है सहारनपुर में, हमारे यहाँ वैकेंसीज है अलग अलग जगह पर, ठीक है। इन वैकेंसीज को आप क्या करोगे, इंटरव्यू दोगे, इनके लिए इंटरव्यू दोगे। अब इंटरव्यू में क्या क्या चीजें होती उसकी बात कर लेते हैं जरा, कि क्या क्या ये लोग इंटरव्यू में पूछते हैं, जरा वो देख लो, ठीक है। तो ये जो एडवर्टाइजमेंट जारी करते हैं उसका दो रास्ता है, या तो आप ईमेल से अप्लाई कर दो या इनकी कंपनी की वेबसाइट पर जाके करियर ऑप्शन में वहां से कर दो। तो दो ऑप्शन है। ये जो वैकेंसीज आती हैं ये कंपनी अपने वेबसाइट के करियर पेज पे, ठीक है, करियर करियर पेज पे कर देते वहां पर, वहां पर वैकेंसीज आपको पता लगेगी, या ये बता देंगे कि kindly mail your CV on this फलाना फलाना at the rate Gmail dot com या जो भी डॉट को डॉट इन, जो भी इनकी ईमेल आईडी वहां पर आप कर दो। इस तरीके से वैकेंसी अप्लाई कर दिया। तो जैसे इनके पास आएगा तो सारी सीवी तो नहीं, उसमें से कुछ जो सीवी इंप्रेसिव होंगे जिनका प्रोफाइल उनके साथ मैच होगा, आपको क्या करेंगे वो इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे।
लेकिन सर इंटरव्यू डायरेक्टली ऐसे नहीं हो जाता, इसके कई राउंड होते हैं, क्योंकि आप एक एमआर, अब मैं sales की बात कर रहा हूं, आप एज ए एमआर के तौर पर काम कर रहे हैं, तो एज्यूम करिए कि मैं एमआर हूं, ठीक है, मैं एमआर हूं तो मुझसे क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, और मुझे ये प्रोडक्ट बेचना है, तो मैं किससे मिलूंगा? मैं डॉक्टर से भी मिलूंगा। और मैं किससे मिलूंगा? मैं सर मिलूंगा स्टॉकिस्ट से। और मैं किससे मिलूंगा सर? मैं रिटेलर से मिलूंगा। और कभी-कभी जरूरत पड़ी तो पेशेंट से भी मिलूंगा। जनरली पेशेंट से नहीं मिलूंगा, लेकिन पेशेंट से भी मिलूंगा। तो मेरा इन चार लोगों से, अगर मैं एमआर बनता हूं, sales में जाता हूं, तो मेरा इन चार लोगों से मेरा नाता होगा। डॉक्टर को अपने पास कुछ लीफलेट होगा, टैबलेट होगा या कोई डिवाइस होगी, उसे बताएंगे सर ये प्रोडक्ट लॉन्च हुआ है, ये फ़ायदा है हमारे में, सर इसको लिखिए। तो डॉक्टर क्या करेगा, प्रिस्क्रिप्शन लिखेगा। और जब प्रिस्क्रिप्शन लेगा तो ये पेशेंट पर्चा लेके कहाँ जाएगा, रिटेलर के पास जाएगा। लेकिन जो रिटेलर के पास दवा आ रही है वो कहाँ से आ रही है, स्टॉकिस्ट के पास से आ रही है, थोक विक्रेता से आ रही है। अब हो सकता है कि स्टॉकिस्ट से भी कुछ एक आध दो दो पीस बांटते हैं, वो भी दे दें आपको, ठीक है। और अल्टीमेटली जब इस पेशेंट के पास आता है, लेकिन कायदे से पेशेंट से नहीं मिलता फार्मासिस्ट या फिर एमआर, लेकिन डॉक्टर इतने बिजी होते हैं, वो लोग कह देते हैं कि ज़रा देख लो संजय, उस पेशेंट को दिक्कत है। सपोज इन्होंने इंसुलिन लिखा तो बता देंगे कि पेशेंट को बता दो कैसे इंसुलिन लगानी है, कैसे इसको स्टोर करना है, तो पेशेंट से भी आपका इंटरेक्शन हो सकता है। अब मैं आपको बहुत प्रैक्टिकल बेस पढ़ा रहा हूँ, जब सवाल आए तो समझ जाना आप, दिमाग लगाना वहाँ पर। तो एक एमआर का किससे नाता पड़ता है? डॉक्टर से पड़ता है, स्टॉकिस्ट से पड़ता है, रिटेलर से पड़ता है, पेशेंट से पड़ता है, ठीक है। और उसके अलावा ये एमआर जो होता है अपनी कंपनी से जुड़ा हुआ है, तो अपने मैनेजर से जुड़ा होता है। और मैनेजर में business development manager, area manager, regional manager, <coughs> zonal manager, ठीक है, marketing डायरेक्टर, ठीक है, और मैनेजिंग डायरेक्टर, ठीक है, सीईओ, सबसे टच में रहता है ये, ठीक है। जब sales की एनुअल मीटिंग वगैरह होती है तो उन सब में ये मिलता है। तो इतने लोगों से ये एमआर जुड़ा होता है। लेकिन सर इसका रिक्रूटमेंट कैसे होता है? तो कंपनी क्या करती है, जो भी निकालती है उसमें लिखती है जॉब डिस्क्रिप्शन, कि इनको कैसे बनते चाहिए, एक्सपीरियंस चाहिए, तजुर्बा वाला चाहिए, डिग्री कंप्लीटेड चाहिए, कैसा चाहिए, किस हेडक्वार्टर के लिए ये चाहिए, क्या पैकेज दे रहे हैं, थोड़ा बहुत आइडिया है, डिस्क्रिप्शन निकालते हैं। तो मैं अगर एमआर के तौर पर अप्लाई करूंगा तो इसको देखूंगा, तो मैं अप्लाई कर दूंगा। अप्लाई करने के बाद आपके पास आएगी कॉल, ठीक है, ध्यान से सुनो, आपके पास आएगी कॉल क्योंकि आपने अप्लाई किया हुआ है, ठीक है। कॉल के बाद अलग-अलग राउंड्स होते हैं, इंटरव्यू के अलग-अलग राउंड हो सकते हैं। कौन-कौन से राउंड हो सकते हैं सर? आपका टेक्निकल राउंड हो सकता है, टेक्निकल बोले तो नॉलेज का राउंड हो सकता है, आपका एचआर राउंड हो सकता है, आपका टेलीफोनिक राउंड हो सकता है, आपका ग्रुप डिस्कशन हो सकता है, आपका एप्टीट्यूड राउंड हो सकता है, ये अलग अलग राउंड्स में इंटरव्यू होता है। अब मान लीजिए किसी कंपनी में या किसी कॉलेज में कंपनी है तो उनके पास पाँच दस पोस्ट के, लेकिन सौ बच्चे हैं, किसी को रोक नहीं सकते, तो छटनी प्रतियोगिता के तौर पर वो एप्टीट्यूड राउंड रख देंगे, कुछ रीजनिंग के, कुछ मैथ के, कुछ क्वेश्चंस दे देंगे, और डायबिटीज़ के लिए कंपनी आई तो कुछ डायबिटीज़ के क्षेत्र से क्वेश्चन दे देंगे। ठीक है, तो यहाँ कुछ लोग छट गए और कुछ लोग आगे आए। फिर क्योंकि आप एमआर हैं और आपको जब इन लोगों से बात करना है तो आपका माध्यम, योर कन्वर्सेशन, तो जो मैंने कहा था ना कि क्वालिटीज ऑफ एमआर, एमआर और सेल्समैन जिसको हम बोल रहे हैं, क्या होना चाहिए, क्या लग रहा है? कन्वर्सेशन बड़ी क्लियर होना चाहिए। कन्वर्सेशन, देखो मैं कुछ रट के नहीं पढ़ा रहा हूं, तो बड़ा सिंपल है भाई। इन लोगों से आपका नाता है, मुंह बंद करके सुई से मुंह सिल के क्या काम चलेगा? नहीं, डॉक्टर से प्यार से बात करना पड़ेगा, स्टॉक किससे, और आपको बिहेवियर बहुत अच्छा रखना, कन्वर्सेशन प्लस बिहेवियर बहुत अच्छा रखना पड़ेगा आपको। और कौन सा बिहेवियर? प्रोफेशनल बिहेवियर रखना पड़ेगा आपको। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया सर, ये बड़ी इंपॉर्टेंट क्वालिटी है। ठीक है, एक क्वालिटी अभी पता लग गया देखो, तो एप्टीट्यूड, रीजनिंग, ये सब सारी चीज़ हमने दी। ठीक है, टेलीफोनिक राउंड में हमारी वॉइस क्लैरिटी, बोल पा रहा हूँ कि नहीं बोल पा रहा हूँ, हकला आ रहा हूँ तो ला तो नहीं रहा हूँ, और कभी ज़रूरत पड़ी तो वीडियो कॉलिंग भी हो जाता था। हमारे टाइम पे तो स्काइप होता था, अभी तो हर जगह वीडियो कॉलिंग करने का सॉफ्टवेयर व्हाट्सएप से लेके हर जगह आ गया। स्काइप बड़ा प्रोफेशनल होता था, वीडियो कॉलिंग दिखता कैसा एमआर है, यानी कि एमआर की क्वालिटीज़ में उसका लुक भी बड़ा मैटर करता है, प्रोफेशनल लुक। काले हैं सांवले हैं उससे नहीं मतलब है, प्रोफेशनल लुक होना चाहिए आपका। और हाइजीन कंडीशन बहुत अच्छी मेंटेन आपको करके रखनी चाहिए प्रॉपरली। ठीक है, चलिए सर, ये भी टेक्निकल राउंड, उसका नॉलेज साउंड होना चाहिए। तीसरा साउंड नॉलेज, और यही सब चेक करने के लिए अलग-अलग राउंड कराए जाते हैं। आप कोरिलेट कर पा रहे होगे, बिल्कुल प्रैक्टिकल पढ़ा रहा हूं आपको। ठीक है, अभी सब कुछ बताऊंगा, एकदम आसान कर दूंगा SALES AND MARKETING आपके लिए। साउंड नॉलेज होने चाहिए। आप डायबिटीज़ के क्षेत्र में जा रहे हो और डॉक्टर क्या बताओ, हाई स्कूल इंटरव्यू वाले तो नहीं कर पाएंगे ये, आपको साउंड नॉलेज होना चाहिए। तो ये नॉलेज आपका टेक्निकल टीम पूछ लेगी जो स्पेशलिस्ट होगी डायबिटीज। ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, भाई आप तो इंसान हैं, रिसोर्स हैं आप कंपनी के लिए, ह्यूमन रिसोर्स। तो ह्यूमन रिसोर्स, आप मजे के लिए नौकरी करना चाह रहे हैं या वास्तव में सीरियस कैंडिडेट हैं, आपका बैकग्राउंड क्या है, ये सब चेक करने के लिए एचआर राउंड होता है, ठीक है। आपकी सैलरी वगैरह एक्सपेक्टेशन पूछा जाएगा, आपकी एक्सपेक्टेड सैलरी क्या है, तो बड़ा नपा तुला से जवाब दोगे, नहीं सर पहली बार हमें सैलरी की इशू नहीं है, I want to join with this organisation, मैं इस ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम करना चाहता हूँ और एक अच्छी स्टार्ट करना चाहता हूँ और मैं अपना बेस्ट दे के जो है इस ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ में हेल्प करना चाहता हूँ। फिर एक होता है ग्रुप डिस्कशन। ग्रुप डिस्कशन क्यों किया जाएगा? जब आप मैनेजर वगैरह के लिए जाते हो, अच्छी क्वालिटी के एमआर बनते हो, तो इससे क्या होता है, ग्रुप में डिस्कस करते हो तो कोई एक बंदा पहले बोलेगा, टेबल लगा के सब लोग कुर्सी लगा के बैठ गए एकदम बिल्कुल, बस अभी आएगा बाटी चोखा बटेगा सबको खाने के लिए। <coughs> तो ग्रुप डिस्कशन सब लोग डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन उनमें जो पहले बोलेगा उसको दिखाएगा लीडरशिप क्वालिटी। तो लीडरशिप क्वालिटी का पता करने का अच्छा तरीका है ग्रुप डिस्कशन करा दो, लीडरशिप क्वालिटी। और लीडरशिप क्वालिटी कब आएगी? जब आप मैनेजर होगे और आपके नीचे जो एमआर होंगे उनको डील करोगे, लीडरशिप। तो जीडी कहाँ पर ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है? बड़े बड़े पोस्ट के लिए, ग्रुप डिस्कशन के लिए लीडरशिप। तो एक क्वालिटी आपके अंदर होनी चाहिए, लीडरशिप क्वालिटी भी, आपको लीड भी करना चाहिए, ठीक है। चलिए अभी और देखेंगे, ये तो हो गया ये सब। जब ये सब चीज़ें क्लियर होती है आपको आता है ऑफर लेटर। बोला जाता है कि दो दिन में तीन दिन में एक्सेप्ट करिए आप, तो आप एक्सेप्ट कर लेते हो, तो आपका फिर वो मेडिकल कराते हैं कि भैया एच I V AIDS oats तो नहीं है, कुछ बीमार उमार तो नहीं हो, मेडिकल आपका हो जाता है। फिर ये आपको एक ज्वाइनिंग डेट देते हैं, ज्वाइनिंग डेट दे देंगे और आपका अपॉइंटमेंट हो जाएगा, ठीक है, और अपॉइंटमेंट लेटर आपको दे देंगे। ये हो गई प्रोसेस। ऐसे सरकार आपकी प्राइवेट नौकरी लगती है एमआर के तौर पर। चलिए ये सारी चीज़ें हो गई। लेकिन अब चलिए कि अब जो है एमआर को सेलेक्ट कर लिया गया, उसका सिलेक्शन हो गया है। और ये सब कौन करता है सिलेक्शन में? Help human resource, HR department करता है हर इंडस्ट्री का, ठीक है। चलिए सर सिलेक्शन हो गया, लेकिन जो अच्छी कंपनी होगी ना वो अपने बंदों को ट्रेनिंग देगी और फिर जाके मार्केट में उन्हें उतारेगी, क्योंकि आप तो किताबी ज्ञान लेके आए हो, किताबी कीड़े हो, आपको ट्रेनिंग प्रॉपरली देगी तब जाके मार्केट में आपको उतारेगी, ठीक है। तो जब सिलेक्शन हो जाता है उसके बाद आपको ट्रेनिंग दी जाती है। इस ट्रेनिंग में क्या सिखाया जाता है आपको? कैसे बात करना है, यही सब क्वालिटीज, कैसे बात करना है, कैसे डॉक्टर को टैकल करना है, ठीक है, कैसे प्रोफेशनली अपने आप को बिहेव करना है, आपका नॉलेज कैसे होगा, जो भी नॉलेज होगा, लीडरशिप क्वालिटी कैसे इनकलकेट करनी है, कुछ प्रोग्राम्स कुछ इवेंट्स करेंगे, डिफरेंट डिफरेंट स्पीकर्स आएंगे, आपको बताया जाएगा, आपसे ग्रुप एक्टिविटी कराई जाएंगी, ठीक है, ये सब कराई जाएंगे आपके ट्रेनिंग में। ये ट्रेनिंग हो गई और अब आप उस स्थिति में, यानी कि आपको सिमुलेट किया जाएगा। भाई आप अंतरिक्ष में उड़ने वाले हो तो अंतरिक्ष जैसा माहौल नीचे बनाना पड़ेगा ना, फिर आपको मार्केट में उतारा जाएगा। चलो साहब, यहाँ ट्रेनिंग फाइव स्टार होटल में हो रही है, बिल्कुल एकदम बढ़िया, खा वा के एकदम बुफे में दुनिया भर की चीज़ें खा रहे हो, एकदम फट गए बिल्कुल खा खा के। अब आ गया काम करेंगे, बेटा खाली खा खा के फटोगे, कुछ काम भी करना पड़ेगा, तो मार्केट में उतारा जाएगा। तो आपको बोला जाएगा कि भाई साहब अब आप जो है ट्रेनिंग हो गई है, अब आप मार्केट में चलिए। तो मार्केट में आपको कहाँ ले आया जाएगा, कोई हेडक्वार्टर, जैसे वाराणसी दे दिया गया, जैसे इलाहाबाद दे दिया गया विच इज़ नाउ प्रयागराज, ठीक है, जैसे करीमनगर दे दिया गया, जैसे दिल्ली हेडक्वार्टर दे दिया गया। अब आप आओगे वहाँ से, तो जैसे आपने दिल्ली में लैंड किया, घर भर के रहने वहने का देखोगे, सारी चीज़ आप देखोगे, सब कुछ करोगे, और आपको बता दिया जाएगा कि आपका सीनियर कौन है, मैनेजर कौन है जिसके अंदर आप काम करोगे, ठीक है। आपको मैनेजर को बता दिया जाएगा, आपको मैनेज करेगा वो, बताएगा। और पहला काम आपसे जो किया जाएगा उसको बोलते हैं मार्केट रिसर्च। मार्केट रिसर्च, ठीक है। तो <clears throat> मार्केट रिसर्च, अब मान लो आपको जैसे इलाहाबाद में उतार दिया गया, तो अब आप क्या करोगे मार्केट रिसर्च में, सबसे पहला काम उस एरिया को समझोगे। भाई अभी आप उस नए एरिया में हो, पहले समझो कौन सा, कहाँ मेट्रो चल रही है, कहाँ गली में नुक्कड़ कहाँ जा रहा है, कहाँ से क्या है, सब पता लगेगा आपको। आपके पास प्रॉपर ड्राइविंग लाइसेंस हो, सब कुछ गाड़ी वाड़ी चलाने की स्किल हो, वो सब आप देखोगे <clears throat> मार्केट रिसर्च। फिर देखोगे कौन कौन से टॉप डॉक्टर्स हैं, फिजिशियन, जो आपके प्रोडक्ट को लिख के बाढ़ ला सकते हैं, बिल्कुल टॉप फिजिशियन देखोगे। फिर देखोगे टॉप के स्टॉकिस्ट और रिटेलर कौन है, एंड रिटेलर। और फिर पता लगाओगे आपके कॉम्पिटिटर कौन है। आप एरिया को समझोगे, <clears throat> अपना रूम वूम लेके सेट हो जाओगे, टॉप के डॉक्टर्स कौन कौन से हैं उनके साथ टर्म्स बनाओगे, आप बात करोगे, अच्छा रेलवे अस्पताल में बढ़िया है, फलाना डॉक्टर बैठते हैं, अच्छा डॉक्टर सरिता बजाज जो है आ, स्वरूप रानी हॉस्पिटल बैठती हैं, अच्छा ये डॉक्टर छाबरा जो है लखनऊ के विवेकानंद हॉस्पिटल बैठते हैं, ठीक, बड़े बड़े डॉक्टर्स हैं, ठीक है। अच्छा top stockist Tandon and distributor, अच्छा टॉप के रिटेलर फलाना शॉप वाले हैं, सारी चीज़ें, ठीक है, <clears throat> ये सब पता करोगे। फिर इन दुकान वालों के पास जाओगे कि सर आपकी कंपनी नोवो नॉर्डिस्क है, तो आप बताओगे सर नोवो नॉर्डिस्क के कौन कौन से प्रोडक्ट आपके पास हैं सर इंसुलिन के, <clears throat> और सबसे ज़्यादा कौन से रखते हो, आपका सबसे ज़्यादा पर्चा किस डॉक्टर के यहाँ से आता है प्रिस्क्रिप्शन, ये सब पूछोगे, ठीक है। और इसके अलावा आपके कॉम्पिटिटर कौन है, इलाई लिली, ल्यूपिन, आप कॉम्पिटिटर पता करोगे, उनका कौन सा ब्रांड चल रहा है, अच्छा जनुमेट चल रहा है, सिटाग्लिप्टिन चल रहा है, अच्छा ठीक है। तो अपने कॉम्पिटिटर के बारे में उनकी हर चाल पे जानकारी आपको होनी चाहिए।
sales एंड पर्सन का, ठीक है। उसके अलावा ये सारी चीज आपको पता लगी, इसी को बोलते हैं मार्केट रिसर्च। मार्केट को समझो, ये मार्केट सबका है बॉस, तो मार्केट को समझो। कैसे समझोगे? उस एरिया को समझो, वहां के डॉक्टर्स को समझो, टॉप स्टॉकिस्ट कौन से हैं, टॉप रिटेलर कौन से हैं, उनसे व्यवहार बनाओ, क्योंकि इन्हीं लोगों से आपका पाला इन्हीं लोगों से पड़ने वाला है। अब आप में से फ्यूचर में कोई जाना चाहेगा, मार्केट बहुत आसान कर दिया है। आपको लग रहा होगा आधे घंटे का सेशन, लेकिन मेरे ज़िंदगी का तजुर्बा मैं शेयर कर रहा हूँ आपसे, और ये किसी किताब में लिखा नहीं मिलेगा। दिस इज प्रैक्टिकल ज्ञान। और जब आप इस तरीके से प्रैक्टिकली पढ़ोगे ना, आई कैन अश्योर यू, कोई सा भी क्वेश्चन कोई घुमा के दे दे, आप कर ले जाओगे, ठीक है। ये सब तो मार्केट रिसर्च में क्या क्या चीज़ आती हैं, ये चीज़ आती हैं। मार्केट को समझो, रिसर्च का मतलब समझो क्या है मार्केट। और जब इतनी आइडिया हो जाएगा आपको, तो आप किससे कम्युनिकेट करोगे? अपने मैनेजर से, कि साहब ये है हमारे यहाँ, ये वस्तु स्थिति है। तो मैनेजर उसी हिसाब से आपको आपका टारगेट सेट करेगा, आपको गाइड करेगा। बीच बीच में अगर कोई डॉक्टर अकड़ू है, नहीं बात कर रहा, आप नहीं बात कर पा रहे हो, नहीं टाइम मिल पा रहे हो, तो मैनेजर आपके साथ बीच बीच में आके काम भी कराएगा, आपको गाइड करेगा, मैनेज करेगा आपको। मैनेजर का काम यही होता है, बिजनेस डेवलपमेंट मैनेजर जो आपसे ऊपर होता है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। ये सब कर लिया हमने सर, समझ में आई बात, मार्केट रिसर्च। चलो ठीक है, मार्केट रिसर्च हमने कर लिया सर। अब आपको एक्चुअली ये बंदा जो है कि अच्छा चलो एक डेढ़ महीना आपसे मार्केट रिसर्च कराया, अब ये बंदा सेटल हो गया, रूम वूम ले लिया है, मार्केट को समझ रहा है, अब इसको कॉल पे भेजा जाएगा। तो जब आप डॉक्टर से मिलने जाओगे, आपका पाला किससे पड़ेगा? डॉक्टर से। आपको 10, 15, 20 डॉक्टर टारगेट में दे दिए जाएंगे, कितने डॉक्टर से मिलना है डेली। 50-100 डॉक्टरों की लिस्ट होगी और आपके आईपैड पे आपके लिस्ट में आ जाएगा नाम। उसको बोलते हैं डॉक्टर से मिलने को call to the doctor. Doctor को कॉल करना, मिलना। फिर जाओगे रिपोर्ट करोगे, आज हमने डॉक्टर साहब से इतने बजे इतने बजे मिला, ये डिस्कस किया, रिपोर्ट। और वो डेटा आपके सिंक्रोनाइज होकर सॉफ्टवेयर में फिट हो गया, और जो आपका मैनेजर वो देख लेगा कहाँ कहाँ से गया था बंदा। फिर आप स्टॉक किससे भी मिलोगे, अरे नमस्कार टंडन साहब, क्या हाल है, अरे बढ़िया चल रहा है आपका इंसुलिन इंसुलिन कुछ ऑर्डर ऑर्डर है, बढ़िया नेचर। यानी कि आपके अंदर जो स्पीकिंग एबिलिटी है, लोगों को अट्रैक्ट कर लेना, ठीक है, लोगों की क्यूरियोसिटी डेवलप कर देना, वो अंदर आपके अंदर स्किल होना चाहिए। तो ये, ये क्वालिटी भी आपके अंदर होना चाहिए, क्यूरियोसिटी डेवलप करने वाली।
आपसे मिले लोग तो उनको अच्छा महसूस हो, तो वाह चौहान साहब क्या बात कर रहे हो, ठीक है। तो रिटेल स्टॉक से मिले, स्टॉक वगैरह जाना, सारी चीज़ें जाना आपने, ठीक है। रिटेलर से भी मिला, सब कुछ जाना आपने। पेशेंट से तो अभी मिलने का टाइम आया नहीं है, बाद में आप मिलोगे, ये सारी चीज़ें धीरे धीरे पुराने हो जाओगे, फिर आपके टर्म्स बनेंगे, ठीक है, डॉक्टर के साथ। और कभी कभी तो ऐसा हो जाएगा, देखो क्या होता है कि जो लोकल छाप कंपनी के, रोड छाप कंपनी के हमारे होते हैं, डॉक्टर साहब टीवी ले लो, स्विट्जरलैंड की ट्रिप करा देंगे, ये करा देंगे, वो करा देंगे, लालच देते हैं। लेकिन जो प्रोफेशनल होते हैं वो पैसा नहीं देते, डॉक्टर को इनडायरेक्टली उनके से काम करा लेंगे। जैसे मेरा एक मामला फंसा था कि मुझे इलाहाबाद में ऑर्डर देना था, ई एस I C का ऑर्डर था, बड़ा ऑर्डर था, लेकिन डॉक्टर साहब नहीं मान रहे थे। उनको सैंपल भी मैंने दिया, लेकिन नहीं मान रहे थे, वो बड़ा ऑर्डर था क्योंकि उससे मेरा इंसेंटिव आता। तो एक दुबई में अमेरिकन डायबिटीज़ एसोसिएशन की मीटिंग हो रही थी, मैंने कहा इनको पैसे नहीं देते हैं, मैंने कंपनी के खर्च पर इनका लखनऊ से फ़्लाइट टिकट वगैरह बुक किया मैंने, और जो भी फ्लाइट का खर्चा वर्चा था कंपनी ने वहन किया, और वो जो प्रोग्राम हो रहा था अमेरिकन डायबिटीज़ एसोसिएशन का वहाँ भेज दिया। डॉक्टर साहब गए आराम से अपना दुबई उबई में घूम उम के चले आए, अपना हबीबी उबीबी देख के चले आए, और सारी चीज़ें बड़ी खुश हो गई, चलो संजय ने पहुँचा दिया हमें। थोड़ा सा माइंड सेटअप उनका चेंज हुआ, तो वो थोड़ा बहुत लिखने लगे प्रोडक्ट धीरे धीरे, और टर्म्स बढ़ते गए बढ़ते गए, फिर उन्होंने जो अपना लिखना चालू कर दिया, ऐसे टर्म्स बन गए। कभी कभी देखो ये सब इलीगल होती हैं, लेकिन आपको करना पड़ेगा मार्केट में, ठीक है। लेकिन ये गलत नहीं है, किसी को आप इनडायरेक्टली आप डायरेक्ट पैसा नहीं खिला रहे हो ना। लेकिन जब कभी इंटरव्यू में पूछा जाएगा आपसे सवाल कि सर अगर आपका टारगेट नहीं पूरा हुआ, अच्छा चौहान साहब बताइए <coughs> आपको पाँच लाख का टारगेट दिया गया, आप नहीं टारगेट पूरा कर पाओगे, फिर कैसे करोगे? तो आदर्श जवाब तो ये होगा कि सर मैं जाके कॉल करूंगा, डॉक्टर को कन्विंस करूंगा, कन्विंसिंग एबिलिटी आपकी होनी चाहिए। लेकिन होता क्या है कि जब एक लाख का ऑर्डर से छूट रहा होता ऑर्डर, तो आप कभी सैलरी का कुछ परसेंट हिस्सा देना पड़ जाता है, कभी क्या, बड़ी सारी चीज़ें होती है। लेकिन ये जवाब देना नहीं है, एक्चुअल रियलिटी इज डिफरेंट. मैं आपको यहाँ वीडियो में बोल रहा हूँ, but actual reality is different, ठीक है। आदर्श जवाब ये होता है कि सर मैं कॉल ज़्यादा करूँगा, डॉक्टर से मिलूंगा, उनको कन्विंस करूँगा, लेकिन एक्चुअल में ऐसा ये इफेक्टिव मेथड नहीं है, वास्तव में ग्राउंड रियलिटी ये नहीं है, ठीक है। दूसरा ऐसे इलाहाबाद में ही मिलिट्री हॉस्पिटल है, मैं ये नहीं कहूँगा कि करप्शन में इन्वॉल्व है लोग, ऐसा कुछ नहीं, मैं ऐसा किसी को कुछ नहीं बदनाम कर रहा हूँ, doctors are very respectable, but होता है टर्म्स बनाने के लिए। तो अब डॉक्टर साहब नहीं लिख रहे थे, बहुत पुराना हो गया, बहुत सारी चीज़ें हो गई। पीछे डॉक्टर साहब थोड़ा सा डिनर विनर का कुछ अरेंजमेंट करते हैं, तो उनकी वाइफ के साथ, उनके साथ हम लोग भी एक आध दो लोग गए जो हमारे, मतलब मैं एक प्रोडक्ट डील कर रहा था, मेरे साथ कम-, मेरे कंपनी का अदर अदर प्रोडक्ट भी डील कर रहे थे, चार पाँच लोग थे उस समय इलाहाबाद में। तो सब लोगों ने मिलकर पार्टी ऑर्गेनाइज किया और बढ़िया डॉक्टर साहब को पार्टी दी, खुश हुए एकदम, बिल्कुल एकदम, ठीक है।
तो एक, एक आपको पर्सनल डेवलपमेंट जो है बिल्कुल करना पड़ेगा आपको पर्सनली, ठीक है, डॉक्टर से। और हमेशा जो आप कन्वर्सेशन करते हो ना, ये जो कन्वर्सेशन है वहाँ की भाषा यूज़ करो। अब इलाहाबाद में है, अरे अब वो चलबो कि ना, खैबो कि ना, इस तरीके से भाषा बोलते हैं। तो जो वहाँ की लोकल लैंग्वेज है उससे थोड़ा टच आता है लोगों को। खान सर हमारे देखो कितने फेमस हैं, बकलोलवा क्या बोल रहा है, देखो वो जो टच है ना उनका, बिहारी टच जो है वो कनेक्ट करता है, दिल से कनेक्ट करता है सबको, ठीक है। तो ये चीज़ है आपको वहाँ पर भी। अब आप, आपको खूब प्रोफेशनल सिखाया जाएगा कि आपको बदतमीजी नहीं करना है, सही से बात करना है, पेशेंस से बात करना है। आपके अंदर पेशेंस भी होना चाहिए, क्योंकि जब आप डॉक्टर के पास जाओगे तो हो सकता है आपको बहुत सारे मार पहुँचे हों, तो आपको पेशेंस भी चाहिए होगा, ठीक है। अपनी बारी का वेट करना पड़ेगा, लड़ाई झगड़ा मार नहीं करना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं प्रॉपरली। ये सब क्वालिटीज़ देखो एक एक करके, कहीं रटने वाली चीज़ें नहीं है, क्योंकि मैं कैरेक्टर में घुस के बात कर रहा हूँ तो ये सब चीज़ें एक एक करके पॉइंट मुझे निकल रहे हैं, ये सब चीज़ें, ठीक है। तो उस डॉक्टर साहब से भी मिले, तो डॉक्टर साहब ने फिर ऑर्डर दिया हमें, बड़ा ऑर्डर दिया और काफ़ी ये सब चीज़ें हैं। तो ग्राउंड रियलिटी MARKETING SALES की अलग है, ठीक है। चलिए अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं अपने टॉपिक पे कि स्टार्टिंग में जो है प्रमोशन, मार्केट रिसर्च। अब आपको ये मार्केट रिसर्च समझ में आ रहा होगा कि मार्केट रिसर्च सर क्या है। देखो मार्केट रिसर्च एक पैटर्न समझ में आ रहा होगा, कैसे नौकरी लगेगी, कैसे आप जाओगे, कैसे मार्केट रिसर्च, एक पैटर्न समझ में आ रहा होगा। तो मार्केट रिसर्च में यही सब चीज़ें आती हैं जो मैंने आपसे बात किया, ठीक है। तो चलो ये टॉपिक हमारा क्लियर हो गया, मार्केट रिसर्च सर ये वाला टॉपिक क्लियर हो गया। सेल्समैनशिप, कैसे चीज़ें बेची जाती हैं, आपको पेन पकड़ा दिया, बेचना है, सेल्समैनशिप, कैसे मेडिसिन बेचनी है, salesmanship. Qualities of a salesman बता दिया मैंने आपको। देखो कैरेक्टर बिल्डिंग, बिल्कुल प्रोफेशनल वे में। देखो ये सब कहीं किताबों में से डायरेक्ट लिखा मिलेगा, लेकिन आपको कैरेक्टर में घुसना पड़ेगा तब जाके आप समझ पाओगे। तो क्वालिटीज ऑफ ए सेल्समैन, और क्वेश्चन घुमा फिरा के कुछ भी पूछा जा सकता है आपसे, तो आप अवेयर रहो ये सब चीज़ें। चलो सर ये वाला भी टॉपिक पढ़ लिया हमने। फिर सर आता है एडवर्टाइजिंग एंड विंडो डिस्प्ले, ये हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। प्रमोशन कैसे करते हैं हम लोग, प्रमोशन के क्या तरीके हो सकते हैं। टीवी पर एडवर्टाइजमेंट, आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है, फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, हर जगह हम एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं। अब तो नए नए टेक्निक्स आ गए हैं, वेबसाइट के थ्रू भी हम लोग करवा दे रहे हैं प्रमोशन, ठीक है। लीफलेट्स प्रमोशन का माध्यम होता है, लीफलेट्स, लीफलेट्स के थ्रू, कुछ पैम्पलेट्स उनके थ्रू करते हैं, ठीक है।
कुछ मीटिंग्स डॉक्टर के हैं, हमने स्पीकर के तौर पर किसी डॉक्टर को बुला दिया। अब जैसे किसी डॉक्टर को पैसा हमें देना है लेकिन हम नहीं डायरेक्टली दे सकते, ठीक है। सीएमई हमने करवा दिया, कॉन्टिन्यूअस मेडिकल एजुकेशन, सीएमई एक प्रोग्राम होता है। जैसे मान लीजिए इलाहाबाद के जो बड़े डॉक्टर हैं उनको हमने स्पीकर बना दिया, जो उनसे जूनियर डॉक्टर हैं उनकी बात सुनेंगे, उनको बोलते हैं कॉन्टिन्यूअस मेडिकल एजुकेशन। तो हमारे इंसुलिन को दबा के बोलेंगे स्पीकर के तौर पर हमने उनको पचास हज़ार एक लाख रुपए दे दिया कि चलिए सर आपने स्पीकर के तौर पर काम किया, ठीक है। अब उनकी बात बड़े डॉक्टर सब लोग सुनेंगे, इसको बोलते हैं continuous medical education, CME programme हमने करा दिया। इस तरीके से चीज़ें होती हैं। लेकिन और जो चौन्नी साहब सेल्समैन होंगे वो क्या करेंगे, वो यही टीवी भी कूलर वूलर स्कॉर्पियो स्कॉर्पियो देते फिरेंगे, क्योंकि उनके प्रोडक्ट में दम नहीं है, ठीक है। ये सब चीज़ें हैं। तो सेल्समैनशिप जो होता है वो सब देखनी पड़ती सारी चीज़ें, क्वालिटीज़ उसके अंदर भी आ जाएंगी, कैसे वो सेल कर रहा है पूरा। ये जो सेल्समैनशिप है ये पूरा पैटर्न मैंने बता दिया, कैसे मार्केट रिसर्च करोगे, कैसे जाओगे अपने प्रोडक्ट बात करोगे, कैसे डॉक्टर से डील करोगे, ये सब सेल्समैनशिप के अंदर आ जाएगा, ठीक है। चलिए, प्रमोशन करने का आजकल सोशल मीडिया है, लीफलेट्स है, पैम्पलेट्स है, बहुत सारी बातें हैं, सब लिख सकते हो। टीवी पे एडवर्टाइजमेंट है, यूट्यूब पे एडवर्टाइजमेंट है, हर जगह ये सब प्रमोशन ही आप करते हो, ठीक है। और सेल्समैन का खाली इतना ही काम नहीं होता, अगर कोई प्रोडक्ट प्रॉब्लम है, किसी पेशेंट को दिक्कत आ रही है, तो वो डेटा मैनेजर को बताता है, मैनेजर क्लिनिकल डिपार्टमेंट को बताता है, तो वो रिजॉल्व करते हैं, उसको बोलते हैं फार्मेकोविजिलेंस। किसी दवा का कोई प्रॉब्लम है तो फार्मेकोविजिलेंस डिपार्टमेंट उसको रिपोर्ट करता है, ये सारी चीज़ें। तो मेरे ख्याल से sales and marketing वाला आप चीज़ थोड़ी समझ रहे होंगे, ठीक है। बोलने को मैं बहुत कुछ बोल सकता हूँ, बहुत ग्राउंड रियलिटी बता सकता हूँ, लेकिन ऑन कैमरा हर चीज़ नहीं बता सकते आप, ठीक है। किसी को बुरा लग जाए, किसी के घर कोई मैनेजर हो, कोई डॉक्टर हो, तो बुरा लग सकता है उनको, तो ठीक है। इसलिए मैं बहुत ओपन और ग्राउंड रियलिटी नहीं आपको बता रहा हूँ, इतनी मैंने आपको बता दी कि जो वैलिड है, जो हम कैमरे पे बात कर सकते हैं, सारी चीज़ें, ठीक है। चलिए, तो उम्मीद कर रहा हूँ कि ये सब टॉपिक आपको थोड़ा समझ में आ रहा होगा। बहुत जल्दी इस वीडियो को मैं अपलोड कर दूंगा आपके सामने और आप इसको देख लेंगे, और जो भी डाउट होगा आप चैट ऑप्शन के थ्रू आप पूछ सकते हैं। Thank you so much.